Hyderabad के सरूर नगर में बुधवार यानी 4 मई को 26 साल के दलित युवक नागराजू की बेरहमी से हत्या कर दी गई। पुलिस के मुताबिक नागराजू पर हमला तब हुआ जब वे अपनी पत्नी के साथ बाइक से जा रहे थे। खबरों के मुताबिक हमलावरों ने किसी धारदार हथियार से नागराजू पर औचक हमला किया। पुलिस ने मामले में ऑनर किलिंग की आशंका जताई है। नागराजू ने तीन महीने पहले ही शादी की थी। दोनों के अलग समुदाय से होने के कारण कथित रूप से लड़की के परिवार वाले शादी से खुश नहीं थे। पुलिस ने कुछ संदिग्धों को हिरासत में लिया है, जो नागराजू की पत्नी के परिवार से संबंध रखते हैं। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक बुधवार रात करीब 9 बजे Saroornagar Tehsildar ऑफिस के पास नागराजू की हत्या हुई। हत्या के बाद आरोपी वहां से फरार हो गए। वहां से गुजर रहे कुछ लोगों ने फोन पर घटना को रिकॉर्ड भी किया। कुछ लोगों ने डेड बॉडी की भी तस्वीर ली। हालांकि घटना की संवेदनशीलता को देखते हुए हम यहाँ वीडियो आपको नहीं दिखा रहे हैं। घटना के बाद इलाके में तनाव बढ़ गया है। नागराजू के परिवार वालों ने प्रदर्शन किया और आरोप लगाया कि उसके ससुराल वाले हत्या के पीछे हैं। नागराजू ने 31 जनवरी को सैयद अशरीन सुल्ताना से शादी की थी। नागराजू के परिवार के एक सदस्य ने आरोप लगाते हुए कहा, वे दोनों कॉलेज के दिनों से ही साथ थे। उन्होंने दो महीने पहले ओल्ड सिटी के आर्य समाज मंदिर में शादी की थी। चूंकि दोनों अलग-अलग धर्म से थे, इसलिए उसके यानी अशरीन के परिवार वालों ने Nagraj को मार दिया। The news minute की रिपोर्ट के मुताबिक बिल्लापुरम नागराजू रंगारेड्डी जिले के मारपाले के रहने वाले थे। Hyderabad में वे एक कार शोरूम में सेल्समैन थे। अशरीन से शादी के बाद वे सरूर नगर में एक किराए के मकान में रहते थे। अशरीन भी उसी जिले के घानापुर गांव की हैं। नागराजू माला समुदाय से थे, जो राज्य में अनुसूचित जाति के तहत आते हैं। अश्रीन के परिवार वालों के लंबे समय तक नहीं मानने पर दोनों ने 31 जनवरी को शादी कर ली। अश्रीन ने मीडिया को बताया कि वे दोनों दसवीं क्लास से ही रिलेशनशिप में थे। अश्रीन ने बताया, नागराजू ने कई बार मेरे परिवार से शादी की इच्छा जाहिर की थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। उसने मेरी मां को यहां तक कहा था कि वे इस्लाम धर्म अपना लेगा। इसके बावजूद उन्होंने कभी इसे स्वीकार नहीं किया। बीजेपी ने इस घटना पर प्रदर्शन किया और हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग की। तेलंगाना के बीजेपी विधायक राजा सिंह ने हत्या की योजना में शामिल सभी लोगों की गिरफ्तारी की मांग की है। उन्होंने कहा, क्या इसके पीछे परिवार वाले थे या किसी धार्मिक समूह ने परिवार को ऐसा करने की सलाह दी? क्या किसी ग्रुप ने वित्तीय मदद का वादा किया है? हत्या के मामले में पूरी गहनता से जांच होनी चाहिए। पुलिस ने मामले में आईपीसी की धारा 302 यानी हत्या के तहत केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस उपायुक्त श्रीधर रेड्डी ने बताया कि शुरुआती जांच से पता चला है कि हत्या के पीछे दोनों की लव मैरिज कारण थी। उन्होंने कहा कि आरोपियों को पकड़ने के लिए स्पेशल टीम बनाई गई है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।